स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं English 100 मार्क्स के Important Questions जो 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और इसमें से आपको कुछ क्वेश्चन एज इट इज पूछ सकता है, तो शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो जरूर देखिएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। क्वेश्चन नंबर एक स्क्रीन पर देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि they were being interviewed for the job by her. तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर क्या करेगा, choose the correct active voice. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो शी नंबर, यानी she was interviewing them for the job, यानी राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि the king give him a reward, choose the correct passive voice. तो यहाँ पर पैसिव वॉइस जो है चूज करने के लिए बोल रहा है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो बी नंबर राइट आंसर, यानी he was given a reward by the king, right answer B number हो जाएगा। अब देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके क्वेश्चन नंबर तीन स्क्रीन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि please the quiet the baby dash, choose the क्या कह रहा है कि करेक्ट टेंस फॉर्म कह रहा है। दोस्तों यहाँ पर क्या लगेगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा राइट आंसर डी नंबर, यानी इज स्लीपिंग राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। यहाँ पर आ चुकी है क्वेश्चन नंबर फोर। फोर नंबर क्या कह रहा है, कह रहा है कि व्हाट, सॉरी थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, यहाँ पर दिख रहा होगा अच्छे तरीके से। कह रहा है कि what does she do in her free time, यानी चूज द करेक्ट ऑप्शन। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर यानी चार नंबर का, तो चार नंबर का बी नंबर यानी डज। यहाँ पर क्या लगेगा, what does she do in her free time. ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। तो फाइव स्क्रीन पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि he told me that he dash ill for six days. क्या कह रहा है, चूज द करेक्ट ऑप्शन। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन लगेगा, वाज, इज या फिर हैड बीन या फिर हैव बीन। तो यहाँ पर कैसा कौन सा लगेगा राइट आंसर जो हो जाएगा पाँच नंबर का, तो पाँच नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों बी नंबर यानी हैड बीन लगेगा यहाँ पर। ठीक है, he told that he had been ill for four days, ठीक है, सॉरी सिक्स डेज। अब बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। तो सिक्स नंबर क्वेश्चन स्क्रीन में आ चुकी है। यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि he was tired of walking, he sat down to rest. ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा? यहाँ पर क्या कह रहा है कि, अ, चूज द करेक्ट कॉम्बिनेशन। तो कौन सा यहाँ पर कॉम्बिनेशन जो सही होगा देख लीजिए यहाँ पर। तो इसका राइट आंसर जो है छः नंबर का, तो ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी tired of walking he sat down to rest, तो यानी राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा।
दोस्तों अगर आप लोग जो पीडीएफ लेना चाह रहे हैं history, geography, political science, English, Hindi, Urdu या फिर किसी भी सब्जेक्ट आप अगर रखे हैं जो अगर लेना चाहते हैं तो दोस्तों आपको एडमिशन जो है जल्द से जल्द कर लीजिए, ठीक है। Seven nine zero three two eight eight six eight nine पर जो है इसमें जो है कॉल करके या व्हाट्सअप करके जो है आप लोग जो है पीडीएफ ले सकते हैं एडमिशन करके। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर देखते हैं सात। सेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है
एक डैश यू स्पीक English, यानी यहाँ पर क्या चूज़ करने के लिए बोल रहा है कि ऑक्सिलरी वर्ब, ऑक्सिलरी वर्ब, ठीक है। तो करेक्ट चूज जो है आंसर कौन सा होगा, तो सात नंबर का राइट आंसर बी नंबर होगा, कैन यू स्पीक English, यानी तुम इंग्लिश बोल सकते हो, ठीक है। आप बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ। आठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि the principal ordered me not to conduct any test that next day. यहाँ पर कौन सा राइट आंसर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि correct choose the correct direct speech. तो दोस्तों यहाँ पर कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, तो आठ नंबर का राइट आंसर जो है ए नंबर, यानी the principal said to don't conduct any test tomorrow, right answer A number होगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों इस प्रश्न को अगर आप लोग अच्छी तरीके से शुरू से लेकर आखिर तक देख लेते हैं तो इसमें से आपको लगभग पाँच या सात क्वेश्चन जो है एग्जाम में देखने को मिल सकता है। सेम क्वेश्चन आएगा और सेम ही क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, तो ये सारे क्वेश्चन ज़रूर आप लोग देखिएगा। और अगर आप लोग चाहते हैं कि इसी तरह के यानी दस सेट पढ़ने के लिए जिसमें से आपको सभी क्वेश्चन इसी में से पूछ दिया जाएगा, तो दोस्तों आप जो है व्हाट्सअप करके seven nine zero three two eight eight six eight nine पर जो है इसको कॉल करके एडमिशन कर लीजिए। एडमिशन करने के बाद आपको सारा पीडीएफ दे दिया जाएगा सभी सब्जेक्ट का। तो ठीक है दोस्तों, चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगर आप अच्छी तैयारी नहीं हुई है इंग्लिश की तो वो सारे जो है पीडीएफ पढ़ लेंगे दोस्तों, तो आपकी अच्छी तैयारी तैयारी बिल्कुल हो जाएगी और आप अच्छे मार्क्स लाने के लिए तैयार हो जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है कि is Seema taught by you, यानी यहाँ पर क्या कह रहा है, कह, कह रहा है कि change into corrective sorry correct active voice. देखिए यहाँ क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर कौन सा जो है नौ नंबर का, तो नौ नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा बी नंबर, यानी डू यू टीच सीमा, ठीक है, राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर यहाँ पर कह रहा है दस, दस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि Tom has printed the door, Tom has printed the door, sorry painted the door. तो इसका राइट यहाँ पर कौन सा क्या करने के लिए बोल रहा है, पैसिव वॉइस चूज करने के लिए कह रहा है।
तो दस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी the door was sorry has been painted by Tom, ठीक है। तो राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके हैं ग्यारह नंबर प्रश्न। क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि the principal kept the stuff staff members waiting. यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि पैसिव वॉइस चूज करने के लिए बोल रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो ए नंबर, यानी the staff members we kept waiting by the principal, ठीक है, राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न को और बारह नंबर। तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं अच्छी तरीके से। चलिए तो आ चुकी है बारह नंबर। क्या कह रहा है स्क्रीन पर, कह रहा है कि the children should be loved. यहाँ पर क्या कह रहा है, एक्टिव वॉइस चूज करने के लिए बोल रहा है, यानी चेंज इनटू एक्टिव वॉइस। तो इसका बारह नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ए नंबर, यानी love the children, right answer A number हो जाएगा। अब बढ़ते हैं पर क्वेश्चन नंबर तेरह, क्या कह रहा है कि मर, Mercedes cars made in Germany. यहाँ पर कौन सा चीज़ कहने के लिए, आ, क्या करने के लिए बोल रहा है, चूज द करेक्ट ऑप्शन। तो ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखिए कार, कार्स के cars dash made in Germany. यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा, तो तेरह नंबर का राइट आंसर यानी बी नंबर हो जाएगा, यानी आर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है, keep quiet we are dash to the radio. तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट वर्ब यहाँ पर फॉर्म, वर्ब फॉर्म जो है चूज करने के लिए बोल रहा है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो चौदह नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी लिस्ट। चलिए तो अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए क्या कह रहा है यहाँ पर, पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि the patient dash before the doctor arrive, choose the correct verb form. तो वर्ब फॉर्म यहाँ पर जो है चूज करने के लिए बोल रहा है, तो पंद्रह नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी हैड डाइड, ठीक है, यानी the patient had dead before the doctor arrive. अब यहाँ पर ये 2019 में पूछा गया है, यानी ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका जो है आप लोगों को मैं हिंदी बता दे रहा हूँ। यानी कह रहा है कि पेशेंट जो है डॉक्टर के आने से पहले पेशेंट मर चुका था, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। यहाँ क्या कह रहा है, कह रहा है कि अदर इधर यू और मोहन डैश डन इट, यानी क्या कह रहा है यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब यहाँ पर चुनने के लिए कहता है। तो दोस्तों यहाँ पर कौन सा ऑक्सिलरी वर्ब है, तो इसका राइट आंसर सोलह नंबर का बी नंबर हो जाएगा, यानी क्या होगा यहाँ पर इधर you are Mohan has done it. ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन आ चुकी है। क्या कह रहा है, कह रहा है कि dash fortune smile upon you. तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए कैन होगा, मे होगा, मस्ट होगा, शुड होगा। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा यानी सत्रह नंबर का, तो बी नंबर राइट आंसर यानी may right answer, may fortune smile upon you. तो राइट आंसर यहाँ पर मे हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न नंबर अठारह। तो अठारह नंबर क्वेश्चन क्या करा है, the prince of mangoes dash gone up, यानी कौन सा होगा यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब, यहाँ पर देख लीजिए द प्राइस ऑफ मैंगोज। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर अठारह नंबर का क्या हो जाए, बी नंबर यानी हैज, हैज गॉन अप। ठीक है, यानी the price of mangoes has gone up, right answer B number हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर क्या करा है, कह रहा है कि he says I shall help you, choose the correct indirect narration. तो दोस्तों यहाँ पर नरेशन जो है चूज करने के लिए बोल रहा है, तो बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी he say that he will help me. तो राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा उन्नीस नंबर का। अब बढ़ने के लिए प्रश्न की ओर, तो यहाँ पर आ चुकी है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। स्क्रीन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि he says I shall help you, correct indirect narration यहाँ पर भी कह रहा है, तो कौन सा यहाँ पर राइट आंसर होगा देख लीजिए। तो बीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी he tell me that he will help me. तो दोस्तों आप लोग शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा, बस आप लोग को देखना है और यही सारे क्वेश्चन जो है आपको बिल्कुल सेम सेम क्वेश्चन आएगा स्क्रीन, सॉरी एग्जाम पर। अगर आप लोग जो चाहते हैं पीडीएफ लेने के लिए, जैसा कि मैं नंबर दे चुका हूं, तो उस नंबर पे आप लोग व्हाट्सअप करके कॉल करके एडमिशन करने के बाद जो है पीडीएफ ले सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए the girl said that she loved her mother, तो यहाँ पर भी कह रहा है कि करेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच करने के लिए बोल रहा है, तो ये देखिए दो हज़ार बीस में पूछा गया प्रश्न है। तो यहाँ पर राइट आंसर जो हो जाएगा इक्कीस नंबर का राइट आंसर तो बी नंबर हो जाएगा, यानी the girl said I love my mother. ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं बाईस नंबर प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुकी है बाईस। यहाँ पर क्या करें, डायरेक्ट नरेशन जो है यहाँ पर भी चूज करने के लिए बोल रहा है। क्या करें, I asked him what his name was. ठीक है, तो बाईस नंबर का राइट आंसर कौन सा जाएगा, तो ए नंबर राइट आंसर क्या कह रहा है कि I said what is your name. I said यानी मैं कह रहा हूँ कि आपका नाम, तुम्हारा नाम क्या है। अब बढ़िए अगले प्रश्न की ओर, तो यहाँ पर आ चुके हैं, यहाँ पर भी क्या कर रहा है, करेक्ट प्री पोजिशन चूज करने के लिए बोल रहा है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, तेईस number, it was dark dash the tunnel. तो दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट प्रीपोजिशन चूज करने के लिए बोल रहा है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा यानी तेईस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी इनसाइड। यहाँ पर क्या हो जाएगा, I it was dark inside the tunnel, tunnel. अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चौबीस नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है, क्या कह रहा है देखिए, ये क्वेश्चन पूछा गया है। दोस्तों आप लोग बस क्वेश्चन को देख लीजिए, थोड़ा सा समझ लीजिए कि क्या-क्या पूछा जा रहा है। तो इसी को देख करके आप लोग जो है बोर्ड एग्जाम में जो है यही सारे क्वेश्चन फंस सकते हैं, यही सारे क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में लड़ सकते हैं, बस कुछ भी फ़र्क नहीं रहेगा, सेम सेम क्वेश्चन पूछा जाता है। अब यहाँ पर देखिए चौबीस number, the man is sitting dash a table, यानी क्या कह रहा है, प्रीपोजिशन चूज करने के लिए बोल रहा है। तो पर the, the man is sitting dash a table, a table, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा चौबीस नंबर का, तो चौबीस नंबर का राइट आंसर आ नंबर हो जाएगा, यानी ऑन द टेबल, यहाँ पर ऑन सेट हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर आ चुकी है पच्चीस, क्या करें, the continued the meaning sorry meeting dash eleven P M. यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि क्या कह रहा है कि प्रीपोजिशन चूज करने के लिए बोल रहा है। यहाँ पर देखिए एक बार फिर से मैं क्वेश्चन को दोहरा लेता हूँ। क्या कह रहा है पच्चीस नंबर, कह रहा है कि they continued the meeting dash eleven P M, यानी इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा पच्चीस नंबर का, तो पच्चीस नंबर का राइट आंसर ए आ नंबर हो जाएगा, यानी टिल हो जाएगा, till T I double L till हो जाएगा, टिल इलेवन पी एम। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके छब्बीस नंबर, क्या कह रहा है, कह रहा है कि do not laugh dash him, choose the correct preposition. तो यहाँ पर प्रीपोजिशन इसमें भी चूज करने के लिए बोल रहा है। तो छब्बीस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा यानी ए नंबर हो जाएगा right answer eight, at him. तो दोस्तों आप लोग प्रीपोजिशन अगर नहीं पढ़े हैं तो प्रीपोजिशन थोड़ा सा देख लीजिएगा ग्रामर से, क्योंकि बहुत सारे प्रीपोजिशन से क्वेश्चन आते हैं। अब यहाँ पर देखिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, he is dash European, he is dash European, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर हो जाएगा यानी B number right answer N हो जाएगा, ही इज़ एन यूरोपियन, ठीक है। यानी यहाँ पर देखिए यूरोपियन जो है ई से स्टार्ट होता है, यानी ये वर्ब, अ, ये जो है भवेल है, सो इसीलिए यहाँ पर एन हो जाएगा, एन यूरोपियन हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चलिए तो यहाँ पर आ चुके अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, क्या बोला जा रहा है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में, कह रहा है कि mister Sinha is dash M A, तो यहाँ पर आर्टिकल चीज चूज करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पर कौन सा आर्टिकल सेट होगा, तो अट्ठाईस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा तो ए नंबर हो जाएगा दोस्तों, ए नंबर यानी क्या हो जाएगा एन एम ए, ठीक है, mister Sinha E, N M A.
अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अगला यानी उनतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। चलिए तो आ चुके उनतीस नंबर। देखिए आप लोग यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि what dash beautiful scenery it is, यानी करेक्ट यहाँ पर क्या है आर्टिकल चूज करने के लिए बोला जा रहा है। तो उनतीस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों, तो बी नंबर राइट आंसर यानी एन सॉरी उनतीस नंबर का बी नंबर ए हो जाएगा, a beautiful scenery it is, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं तीस नंबर प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तीस क्या कह रहा है, will you go to dash station today, यानी यहाँ पर ये कह रहा है कि करेक्ट ऑप्शन चूज करने के लिए, यानी will you go to dash station today, ठीक है। तो इसका तीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी द स्टेशन टुडे, ठीक है। तो दोस्तों इस में हम लोग पार्ट वन यानी ये पार्ट सेट वन लेकर आया हूँ। अगर आप लोग जो है चाहते हैं कि ये पूरा सेट आए तो आप लोग लाइक करके शेयर करके कमेंट में बताएंगे कि अगला सेट जल्द से जल्द लेकर आइए तो मैं लेकर आऊँगा। अगर आप लोग एडमिशन नहीं किए हैं इसी तरह के इंग्लिश का जो है, अ, दोस्तों लेना चाह रहे हैं पीडीएफ, तो दोस्तों क्या होगा कि आप अगर इस तरह के पीडीएफ पढ़ेंगे तो क्वेश्चन बिल्कुल अलग नहीं रहेगा, सेम क्वेश्चन पूछा जाएगा और सेम क्वेश्चन आपके इस, अ, मोबाइल स्क्रीन पर सॉरी एग्ज़ाम पर आने वाली है, जिस तरह से मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो आप लोग लेने के लिए इसको पहले एडमिशन करके seven nine zero three two eight eight six eight nine पर जो है आप ये ले सकते हैं पीडीएफ, ठीक है। तो पीडीएफ लेने के लिए आप लोग इस नंबर पे कॉल्स कर सकते हैं। तो आज का वीडियो इतना ही तक, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो पर।